Good afternoon everyone. Students, we have the last topic of chapter first, kinematics part six बेटा हमारे पास है, और जो चैप्टर फर्स्ट हमारा इस यूनिट का, उसका हमारा ये लास्ट टॉपिक है RELATIVE VELOCITY। और बच्चों बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे बोर्ड प्लस कंपटीशन दोनों तरह से न्यूमेरिकल जो है बेटा वो हमें एग्जाम में मिलते हैं। और आपको शायद, शायद याद भी होगा कि जो RELATIVE VELOCITY का जो कॉन्सेप्ट है ये हम वेक्टर अलजेब्रा में स्टडी कर चुके हैं, बस उसी को ही हमें स्टडी करना है। और मैंने बताया था आपको वेक्टर के अंदर बेटा कि हमने वेक्टर अलजेब्रा का जो कॉन्सेप्ट है वो स्टडी क्यों किया। तो आंसर है कि वन डायमेंशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को हम सिंपल अलजेब्रा के बिहाफ पे फाइंड आउट कर सकते हैं, लेकिन टू डी और थ्री डी की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हम वेक्टर अलजेब्रा के बिहाफ पे सोल्व करते हैं। तो इसीलिए हमने वेक्टर अलजेब्रा को स्टडी किया था और उसका जो रिजल्ट है रिलेटिव मोशन का जो हमने स्टडी किया था बेटा, मैं एक बार फिर रिवाइज करवाऊंगा आपको उसको। अब हमें यहां फिर से स्टडी करना है, लेकिन उससे पहले जरा हम एक बार फिर से समझते हैं कि RELATIVE VELOCITY जो है इसका मीनिंग जो है वो क्या होगा, और बड़े अच्छे से देखेंगे सभी ना, ध्यान से देखेंगे। बिल्कुल इजी कॉन्सेप्ट है, सिंपल लैंग्वेज में कॉन्सेप्ट है, और यदि थोड़ा सा आप कंसंट्रेट करेंगे तो बहुत ही अच्छे से आपको ये समझ में आएगा। So let us start relative velocity. जैसा कि हम बात कर चुके हैं बेटा कि वेलोसिटी क्या होती है, लेकिन रिलेटिव का मतलब जो है वो क्या होगा, तो आपको ध्यान होगा स्टार्टिंग में हमने एक एग्जाम्पल भी लिया था रिलेटिव मोशन के रिगार्डिंग में। रेस्ट और मोशन जो है वो एक दूसरे के रिलेटिव हैं, तो उसी तरह से अब यहां पर हमें RELATIVE VELOCITY को एक्सप्रेस करना है। बच्चों जब कभी दो ऑब्जेक्ट हैं बेटा, सपोज ए एंड बी, जो मूव कर रहे हैं with velocity V A and V B, जो कि सेम भी हो सकती हैं और डिफरेंट भी हो सकती हैं, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। So we can say when two objects A and B are moving with different velocities, then velocity of one object say A with respect to another object say B is called as relative velocity of object A with respect to object B. क्या मतलब इस बात का? अक्सर इस तरह की स्टेटमेंट हमें बुक्स में लिखी हुई मिलेगी, लेकिन इस स्टेटमेंट का बच्चों एक्चुअल में मीनिंग क्या होगा? तो बेटा इसका मीनिंग हमारा होता है क्या, the relative velocity of one object with respect to another object is the velocity with which one object moves with respect to another. ये बच्चों वो वेलोसिटी है जिसमें एक ऑब्जेक्ट जो है बेटा वो मूव कर रहा है दूसरे के रिस्पेक्ट में।
बेशक से चाहे दोनों मोशन में हैं, लेकिन यहाँ जो हम बात कर रहे हैं RELATIVE VELOCITY की, उसमें एक ऑब्जेक्ट दूसरे के रेस्पेक्ट में कितना मूव कर रहा है, जिसको और अच्छे से समझने के लिए हम एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट भी इस कॉन्सेप्ट में इंट्रोड्यूस करते हैं। और वो मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्या होगी बेटा? तो आंसर है relative velocity is the time rate of change of relative position of one object with respect to another object. ये आई थिंक सबसे सिंपल स्टेटमेंट है। क्या स्टेटमेंट है बेटा? Relative velocity is the time rate of change of relative position of one object with respect to another object. तो RELATIVE VELOCITY कुछ और ना होके ये है क्या बेटा? This is the time rate of change of relative position. Time के रेस्पेक्ट में बच्चों जो रिलेटिव पोजीशन में चेंज आ रहा है किसी ऑब्जेक्ट की ए दूसरे के रेस्पेक्ट में बी, उसी को ही बच्चों हमने RELATIVE VELOCITY का नाम दिया है। अब जरा RELATIVE VELOCITY के एक्सप्रेशन को ड्रॉ करने के लिए ध्यान से हम देखेंगे जरा इसको बड़े अच्छे से। तो बेटा इसके लिए हमने वन डायमेंशनल मोशन कंसिडर किया, that is motion along a straight line. तो ये हमने कोई एक स्ट्रेट लाइन जो है वो कंसिडर की और इस ओ को बच्चों हमने ओरिजिन ट्रीट किया और अपनी तरफ से मान लिया क्या कि जब टाइम की वैल्यू जीरो है तो ये और ये ए और बी की पोजीशंस हैं। A and B are the positions of A and B when time is zero. और ओरिजिन के रेस्पेक्ट में इसको बच्चों हमने डिनोट किया x zero one as well as x zero two से। मान सकते हैं आप कि सपोज एक तो है एक्स एक्सिस से पांच डिस्टेंस पे और दूसरा है एक्स एक्स एक्सिस पे टेन डिस्टेंस पे, सपोज हमने मान लिया। तो मैं कहता हूं ये डिस्टेंस फाइव है बेटा, ये डिस्टेंस टेन है, तो अब ये क्या होगा? तो ये होगा उनके बीच का separation. Point to be noted here. Object A बेटा यहां है जिसका ओरिजिन से डिस्टेंस क्या है x zero one. Object B यहां है जिसका ओरिजिन से डिस्टेंस कितना है एक्स जीरो टू। तो ये ए का सेपरेशन, ये बी का सेपरेशन और इन दोनों के बीच का ये सेपरेशन होगा। This is the separation between A and B. ये इनिशियल सेपरेशन कहलाएगा बच्चों, कब? जब टाइम की वैल्यू क्या है बेटा, जीरो है। और अब दोनों ने चलना स्टार्ट किया किस वेलोसिटी से? से v1 as well as v2। इसको आप v1 बोल दें या VA बोल दें, एक ही बात होगी बेटा। और इसको आप चाहे v2 बोल दें या VB बोल दें, एक ही बात होगी। और हमने घड़ी में टाइम नोट किया जब इन्होंने चलना स्टार्ट किया। सपोज करें इन्होंने एट ओ क्लॉक चलना स्टार्ट किया, आठ बजे।
और अब हमने सवा आठ बजे दोनों की पोजीशन को नोट डाउन किया, सवा आठ, साढ़े आठ, कोई भी एक हमने टाइम फिक्स कर दिया, आफ्टर 15 मिनट्स, 20 मिनट्स, 25 मिनट्स, व्हाटएवर, कोई भी आप समझ सकते हैं। तो अब टाइम टी में बच्चों ए पहुंच गया यहां पर बेटा और बी पहुंच गया यहां पर। अब ए पहले यहां था, उसका ओरिजिन से डिस्टेंस था एक्स जीरो वन। अब ए पहुंच गया यहां पर, इसका ओरिजिन से जो डिस्टेंस है वो हमने क्या मान लिया, एक्स वन मान लिया। बी पहले यहां था बेटा चलने से पहले, जिसका ओरिजिन से डिस्टेंस एक्स जीरो टू हमने माना था, और अब बी पहुंच गया यहां पर बच्चों, इसका ओरिजिन से डिस्टेंस कितना है, एक्स टू। अब आप ये सोच रहे होंगे कि बी आगे क्यों है, ए पीछे क्यों है, ये कोई भी हो सकते हैं। मतलब इस बात का ये है बेटा कि we one we to यदि दोनों सेम है बच्चों, point to be noted again, यदि मैं आपसे कहता हूं कि वी वन वी टू दोनों सेम है तो बताओ ये सेपरेशन कितना होगा। सोचिए जरा, मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको, ये सपोज 5 है, ये सपोज 10 है, तो यहां से यहां तक कितना सेपरेशन है, 5, दिस इज 10, दिस इज 5, तो ये कितना होगा 5। तो 5 जो है बेटा ये इनके बीच का इनिशियल सेपरेशन होगा बच्चों, और दोनों सेम रफ्तार से चल रहे हैं और आधे घंटे बाद यहां पहुंच गए। अब मैं आपसे कहता हूं ये बताएं ये सेपरेशन कितना है, तो बच्चों आपका आंसर होगा कि सर ये अगेन 5 ही होगा। कारण इसका क्योंकि दोनों सेम रफ्तार से चल रहे हैं, जो सेपरेशन पहले होगा इनके बीच में वही बाद में होगा, फर्स्ट केस। तो हम बोलेंगे यहां v1 is equal to v2, ये इसका मतलब होगा। लेकिन यदि मैं आपसे ये कहता हूं बेटा कि v1 की वैल्यू v2 से ज्यादा है, तो अब बताएं खुद आप क्या होगा। B धीरे चल रहा है, A फास्ट चल रहा है, तो क्या होगा, ये चलता जाएगा ऐसे, और A क्या करेगा, A इसको पास आएगा किसी टाइम में और उसके बाद इससे आगे निकल जाएगा। तो दूसरी पॉसिबिलिटी यहां हो सकती है बच्चों, v1 is greater than v2। यदि v1 v2 से ज्यादा है बेटा तो दोनों चल रहे हैं, लेकिन दोनों चल रहे हैं, दोनों के बीच का जो गैप है जो कि हमने 5 माना अपनी तरफ से एज्यूम किया है, वो गैप धीरे-धीरे क्या होगा, वो गैप धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा। और एक केस वो आएगा जब इनके बीच का गैप बिल्कुल जीरो, और उसके बाद ए बी को ओवरटेक करके काफी आगे निकल जाएगा। ये इसका मतलब होगा यदि हम मानते हैं v1 is greater than v2। और यदि थर्ड पॉसिबिलिटी हम माने तो बेटा, यदि हम ये माने v1 जो है वो v2 से लेस है, अब सोचें जरा क्या होगा। तो यदि v2 की वैल्यू ज्यादा है, v1 की वैल्यू कम बच्चों, तो बेटा अब जो इनके बीच का सेपरेशन 5 है, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा, वो सेपरेशन धीरे धीरे इंक्रीज होता चला जाएगा, मतलब बी बहुत ही आगे निकल जाएगा और ए उससे काफी पीछे रह जाएगा। तो आई थिंक आप शायद समझ पा रहे होंगे जो तीन पॉसिबिलिटीज की मैंने बात की है। एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूं फास्ट फास्ट। बच्चों इनके बीच का गैप आप कुछ भी मान लें, हमने एज्यूम किया फाइव है, ये सपोज करें फाइव है, ये सपोज करें टेन है, तो ये सेपरेशन आ जाएगा फाइव। अब उसके बाद जब दोनों चलना स्टार्ट करेंगे और आधे घंटे के बाद हम दोनों की पोजीशन को नोट डाउन करेंगे तो उनमें जो गैप होगा वो सेम भी हो सकता है, वो ज़्यादा भी हो सकता है और वो गैप ओवरकम होके बढ़ सकता है, depending upon V one is equal to V two, V one is greater than V two और V one is less than V two. यदि वी वन वी टू बराबर है तो इनिशियल गैप फाइनल गैप के बराबर होगा, वी वन वी टू से ज़्यादा है तो ये गैप धीरे धीरे कम होता जाएगा, five four three two one zero, और फिर उसके बाद ए बी से आगे निकल जाएगा। और यदि वी टू वी वन से ज़्यादा है तो जो गैप इनिशियली फाइव है बेटा वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, six seven eight nine ten and so on, और बी ए से काफी आगे निकल जाएगा। तो ये हम बात करेंगे अभी फिलहाल। तो ये आपको समझ में आ गया। अब थ्योरेटिकली मैंने लिखा two objects A and B are moving with uniform velocities. और एक बात और बच्चों कि यहां जो वी वन वी टू है ये यूनिफॉर्म है, मतलब यदि दोनों फाइव किलोमीटर पर आवर से चल रहे हैं तो उसी से चलते जाएंगे। एक चल रहा है फाइव किलोमीटर आवर से और दूसरा चल रहा है टेन किलोमीटर पर आवर से, उसी से चलते रहेंगे। एक चल रहा है ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर से और एक चल रहा है टेन किलोमीटर पर आवर से, उसी से चलते रहेंगे। तो यूनिफॉर्म का मतलब बच्चों सेम जो स्टार्टिंग में है वही लास्ट में है। So two objects A and B are moving with uniform velocities v1 and v2 along a straight line and at t equal to 0. Time जब 0 बेटा, जब उन्होंने चलना स्टार्ट नहीं किया, ये मतलब होता है टाइम जीरो का। अदरवाइज टाइम जीरो का मतलब ये नहीं कि समय रुक गया, समय तो चल रहा है, लेकिन यहां टाइम जीरो का मतलब उन्होंने चलना स्टार्ट नहीं किया है, ये इसका मतलब है। At t equal to zero, x01 and x02 be the displacement of objects from the origin. Origin से उनका डिस्प्लेसमेंट बोल दो चाहे आप, या डिस्टेंस बोल दो आप, एक ही बात है, क्योंकि स्ट्रेट लाइन मोशन में बच्चों डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर होते हैं। And x1 and x2 be the displacements of object after time t. और t टाइम में ओरिजिन के रेस्पेक्ट में इसका डिस्प्लेसमेंट x1 है बच्चों और इसका डिस्प्लेसमेंट x2 है। Now position of object A and B after time is given by. अब आपसे यह कहा जाए कि टी टाइम में इनकी पोजीशन क्या होगी, ये डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, तो बच्चों हमें पता है ये जो डिस्प्लेसमेंट है कितना होगा, तो आंसर है ये डिस्प्लेसमेंट जो कि एक्स जीरो वन है प्लस ये डिस्प्लेसमेंट। क्या इस x1 को मैं ओ ए प्लस में ए, और इसको आप मान लें पॉइंट, सपोज मैं इसको m मान लेता हूं और सपोज इसको मैं n मान लेता हूं, तो क्या इस x1 को बच्चों हम लिख सकते हैं ओ ए प्लस में ए एम? बिल्कुल लिख सकते हैं। ओ ए कितना है बेटा? X zero one. अब ए से एम की वैल्यू क्या होगी, ये डिस्प्लेसमेंट कितना होगा? तो आंसर है ये वेलोसिटी और कितने टाइम में अचीव किया है, टी टाइम में। तो यदि इस v1 को टी से मल्टीप्लाई कर दे बच्चों हम, तो वो आ जाएगा ए से एम का डिस्प्लेसमेंट, और दोनों को एडअप कर दें तो वो आ जाएगा टोटल x1, जो कि मैंने लिखा ये x1 कितना है बेटा, x01 जो कि ओ ए है प्लस ए से एम का जो कि v1 into T है। सिमिलरली बच्चों x2 कितना होगा बेटा, x2 होगा x02 ये, और फिर b से n का डिस्प्लेसमेंट। अब b से n का डिस्प्लेसमेंट कितना है, तो आंसर है t टाइम है, v2 वेलोसिटी से इसने अचीव किया है तो v2 into t. So x2 is, x2 is x02 plus में v2t। ये हमारी इक्वेशंस आ गई हैं उनकी पोजीशंस के रेस्पेक्ट में किसी टाइम टी में। अब यदि बच्चों फर्स्ट इक्वेशन को हम सब्ट्रैक्ट कर दें सेकंड से, x2 minus x one, x zero two vector plus v two t minus x zero one vector plus v one vector into t, तो क्या मिलेगा बेटा हमें? तो हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया इक्वेशन फर्स्ट को from second, we get x two minus x one equal to x zero two plus में v two t minus x zero one plus v one t, और ब्रैकेट ओपन कर दिया बेटा हमने, इन दोनों को साथ साथ लिखा और इन दोनों को साथ साथ लिखा हमने, x zero two minus x zero one plus v two minus v one into t. अब यहां से लेफ्ट में आ गया बेटा x two minus x one, right में x zero two minus x zero one plus v two minus v one into t. अब x two minus x one क्या है जरा डायग्राम में देखें ध्यान से। ये कंप्लीट एक्स टू है यहां से यहां तक, ये कंप्लीट एक्स वन है यहां से यहां तक, तो बेटा यहां से लेकर यहां तक ये मतलब उनके बीच का फाइनल सेपरेशन कहलाएगा। और x zero two minus x zero one क्या होगा, ये उनके बीच का इनिशियल सेपरेशन कहलाएगा, जिसको रिलेटिव भी हम बोल सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इस x two minus x one को मैंने एक्स का नाम दिया, जो कि है क्या, relative displacement of B with respect to A at time t. B का ए के रेस्पेक्ट में रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट या ये कहें एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट।
Similarly x zero two minus x zero one को बेटा मैंने एक्स जीरो का नाम दिया। This is the relative displacement of B with respect to A. और ये कब है बच्चों? जब टाइम की वैल्यू क्या थी बेटा? जीरो थी, जब उन्होंने चलना स्टार्ट नहीं किया था। तो यहां से बच्चों इस एक्स नोट को लेफ्ट में ले जाएं तो फाइनली हमें मिलता है x minus x naught vector की फॉर्म में equal to v two minus v one vector into t. तो फाइनली यहां से बेटा v two minus v one क्या आ गया मेरे बच्चों? V two minus v one आ जाएगा बेटा x vector minus x naught vector by t. And बच्चों this is the time rate of change of relative position of B with respect to A. ध्यान से देखें बेटा ये क्या है? This is the relative change in position of B with respect to A. और बच्चों इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को ही बोलते हैं बेटा relative velocity of B with respect to A. तो ये हमारा एक्सप्रेशन आ गया relative velocity of B with respect to A. यदि आपको लिखना होता वी ए बी, इसको बोलेंगे क्या बेटा हम? इसको बोलेंगे वी बी ए, इसको हम ऐसे लिखेंगे V B A, and this V B A equal to v two vector minus v one vector, या आप ऐसे भी कह सकते हो V B vector minus V A vector. मतलब we to क्या था? Velocity of B, V one क्या है? Velocity of ए। तो जब भी हमें RELATIVE VELOCITY निकालनी है that is V B A, मतलब बी की वेलोसिटी ए के रेस्पेक्ट में, तो बच्चों हम क्या करेंगे? हम बी की वेलोसिटी में से ए की वेलोसिटी को माइनस कर देंगे वेक्टर फॉर्म में इस तरह से। और यदि हमें लिखना होता V A B, velocity of A with respect to B, तो हम लिखते बेटा v one minus v two या V A minus v B, मतलब ए की वेलोसिटी में से बी की वेलोसिटी को माइनस करते। लेकिन ये हमारा कॉन्सेप्ट वेक्टर के बिहाफ पे आ गया। और जरा ध्यान से सोचे क्या कि ये जो वैल्यू आई बेटा हमारी, ये क्या आई है? This is the relative velocity of subtraction of vector. शायद आपको याद होगा वेक्टर अलजेब्रा में हमने स्टडी किया था R vector equal to A vector plus B vector, as well as एक हमने पढ़ा था R vector equal to A vector plus minus B vector, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं A vector minus B vector. तो और मैंने बताया भी था आपको, ध्यान होगा आप I think, और यदि याद नहीं है आपको तो आप जो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट है बेटा उसमें RELATIVE VELOCITY जरा पढ़ के देखें, बड़ा ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था वो, और उससे आपको ये सारा दोबारा से क्लियर हो जाएगा जो हमने वेक्टर में स्टडी किया था। और इसलिए मैं इस कॉन्सेप्ट को पढ़ने से पहले बच्चों हमारा मेन रीजन यही है, हमने वेक्टर पहले क्यों पढ़ा। अक्सर बच्चे क्वेश्चंस पूछते हैं कि सर हम इसको ना स्टडी करके पहले वेक्टर क्यों पढ़ते हैं बेटा? वो इसलिए पढ़ते हैं बच्चों क्योंकि यहाँ जो RELATIVE VELOCITY है, यदि किसी बच्चे को डायरेक्ट बताया जाए ये या ये ऐसे होती है, तो उस बच्चे को बड़ी दिक्कत आती है समझने में कि सर ये कैसे होती है। पहले हमने वेक्टर पढ़ा, एडिशन पढ़ा, सब्ट्रैक्शन पढ़ा, और सब्ट्रैक्शन का ही ये केस कहलाता है बच्चों क्या? RELATIVE VELOCITY. तो RELATIVE VELOCITY कुछ और ना होके ये वेक्टर सब्ट्रैक्शन की ही एप्लीकेशन है बेटा, ये इसका मतलब है।
Now as here we are dealing with one dimension motion, बच्चों यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं बेटा वो वन डायमेंशनल मोशन की बात कर रहे हैं। और वन डायमेंशनल मोशन कौन से होते हैं? मोशन अलोंग ए स्ट्रेट लाइन, जिसमें distance as well as displacement का जो मैग्नीट्यूड है वो बराबर होते हैं। मैंने मैग्नीट्यूड और डिस्प्लेसमेंट क्यों कहा? क्योंकि बेटा डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव भी होता है। मैं डिस्टेंस कह रहा हूं 5, मैं डिस्प्लेसमेंट कह रहा हूं माइनस फाइव, लेकिन दोनों का मैग्नीट्यूड 5 है, इसलिए हमने यहां लिखा है मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट, वो दोनों बराबर होते हैं। तो इस सिचुएशन में बच्चों हम क्या करेंगे? Arrow heads can be ignored. अब यहां जो एरो लगा रखे हैं हम इनको इग्नोर भी कर सकते हैं। सो वी कैन राइट, इसको हम कैसे लिखेंगे? इसको लिखेंगे बेटा v two minus v one equal to x minus x naught by t, and this is known as velocity of B with respect to A, that is relative velocity of B with respect to A. तो ये हमारा एक्सप्रेशन आ गया। अब यहां से क्या-क्या केसेस हो सकते हैं बच्चों। केस फर्स्ट, यदि मैं आपसे कहता हूं बच्चों v1 v2 बराबर हैं तो क्या होगा, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया। यदि बेटा v1 v2 बराबर हैं तो यहां v minus v zero, ये जीरो आ जाएगा। X minus x naught upon t equal to zero, इसको इधर ले आए, ये जीरो हो गया। तो इसका मतलब आ जाएगा x minus x naught equal to zero, या ये कहें x equal to x naught. अब x क्या था सोचे जरा, x हमने क्या माना है? X हमने माना है बेटा x2 minus x one, ये जो है x कहलाएगा, this is x, this is the x। और x naught क्या है बेटा? X naught है ये, ये x naught है। तो बच्चों ये x naught है और ये x है। तो यदि v1 v2 बराबर हैं तो मैंने बताया था स्टार्टिंग में कि यदि ये सेपरेशन 5 है तो ये भी क्या होगा, 5 होगा, मतलब दोनों में जो गैप स्टार्टिंग में है वही गैप लास्ट में रहेगा। तो इसका मतलब ये हुआ x minus x naught 0, और we can say x equal to x naught. So the objects remains at the constant distance apart, तो उनके बीच का डिस्टेंस कांस्टेंट रहेगा। तो यदि आपसे कहा जाए कि इसका एक पोजीशन टाइम ग्राफ प्लॉट करें, तो ये हमारा पोजीशन है, ये टाइम है। एक तो मैं ग्राफ प्लॉट करता हूं पोजीशन टाइम ऐसे, इसका मतलब क्या है बेटा? इसका मतलब ऑब्जेक्ट रेस्ट में है। This is also a position time graph for the rest object. लेकिन इसी में यदि मैं ऐसे ग्राफ प्लॉट करता हूं, इसका मतलब ऑब्जेक्ट की पोजीशन में चेंज आ रहा है और कांस्टेंट रेट से चेंज हो रही है तो स्ट्रेट लाइन आएगी। अनइक्वल रेट चेंज हो रही है तो ऐसे भी हो सकती है और वो ऐसे भी हो सकती है। इसके बारे में भी मैंने आपसे कहा था कि ग्राफ जो हमें इस चैप्टर में दे रखे हैं बच्चों, उन ग्राफ्स को यहां ना पढ़ के उनको हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे।
क्योंकि हम यहाँ पर इन ग्राफ्स को स्टडी करेंगे और फिर इन्हीं ग्राफ को नेक्स्ट चैप्टर में हम फिर से स्टडी करेंगे एक्सेलरेटेड मोशन में। तो क्यों ना हम एक साथ ही स्टडी कर लें, वहाँ समझने में भी हमें काफी आसानी होगी। तो इसलिए मैं इन ग्राफ्स को यहाँ ना स्टडी करके बेटा नेक्स्ट चैप्टर में आपको बताऊँगा। फिलहाल इसके लिए केवल बात कर रहे हैं हम। तो यहाँ पर जो गैप इनिशियली है उनके बीच का बेटा वो फाइनली रहेगा। तो इस तरह से दोनों में मोशन होगा, ये उनका पोजीशन टाइम ग्राफ कहलाएगा। और यहाँ पर ये यदि गैप 5 है, ये भी 5, ये भी 5, ये भी 5, ये भी 5, ये भी 5 एंड सो ऑन, लास्ट तक इनके बीच का गैप सेम रहेगा, जिसको मैंने लिखा है फिक्स्ड रहेगा। कब? जब we one we to के बराबर है। लेकिन बच्चों मैं कहता हूं if v two is greater than v one, यदि we to ज्यादा है we one कम है, मतलब बी जो है वो तेज भाग रहा है और जो ए है वो स्लो भाग रहा है, तो क्या होगा? तो v two minus v one जो है बेटा वो पॉजिटिव आएगा। This is positive, so we can say x minus x naught is also positive. और इस बात का मतलब क्या होगा बच्चों? इस बात का मतलब होगा कि जो x minus x naught है that is relative separation goes on increasing. मतलब ये कि यदि b की वेलोसिटी जो है बेटा वो a से ज्यादा है, यदि b की वेलोसिटी जो है बच्चों वो a से ज्यादा है, तो फिलहाल जो गैप 5 है उसके बाद क्या होगा? ये गैप बढ़ता चला जाएगा, B बहुत आगे निकल जाएगा और A उससे पीछे रह जाएगा। तो यदि ये पोजीशन टाइम ग्राफ है, इनिशियल पोजीशंस ये है इनकी, तो इस लाइन से हमने A की पोजीशन को शो किया और इस लाइन से B की पोजीशन को शो किया, और आपको साफ नजर आ रहा है इनके बीच का गैप लगातार बढ़ता जा रहा है। जो गैप स्टार्टिंग में 5 है, 6, 7, 8, 9, 10 एंड सो ऑन, क्योंकि ये फास्ट ट्रेवल कर रहा है तो इनके बीच का जो गैप है वो लगातार इंक्रीज होता चला जाएगा। That is relative separation goes on increasing. कब? जब we to we one से ज्यादा है। और यदि बच्चों थर्ड पॉसिबिलिटी ले लें तो बेटा v one is greater than v two, यदि we one we to से ज्यादा है, अब we one ज्यादा है we to कम, जब कम में से ज्यादा को माइनस करेंगे बच्चों नेगेटिव आंसर आएगा हमारा। तो इसका मतलब यहां से v two minus v one negative. अब v two minus v one negative है बच्चों, तो x minus x naught भी क्या आएगा बेटा, नेगेटिव आएगा। इस बात का मतलब क्या होगा, the relative separation goes on decreasing. मतलब ये इस बार a जो है वो फास्ट चल रहा है और जो b है बेटा वो स्लो चल रहा है। इनिशियली दोनों के बीच का गैप हमने 5 मान लिया, अब a जो है जो कि फास्ट चल रहा है उसकी वजह से a और b के बीच का जो गैप है सेपरेशन धीरे धीरे कम हो जाएगा, 5 3 2 1 0। और उसके बाद क्या होगा, ए बी से काफी आगे निकल जाएगा, उसको क्रॉस करेगा और क्रॉस करके ओवरटेक करके उससे आगे निकल जाएगा। So we can say the relative separation goes on decreasing and after some time object meets. अब कुछ टाइम के बाद क्या होगा बेटा, दोनों मिलेंगे और जब मिलेंगे तो दोनों का सेपरेशन 0।
एंड फाइनली, और उसके बाद क्या होगा, फास्टर ऑब्जेक्ट जो कि ए है मूव्स मोर अवे, मूव्स करेगा मोर अवे, किससे, from slower object B, B से काफी आगे निकल जाएगा। तो इसका ग्राफ जरा देखें कैसा आएगा बेटा। इसका ग्राफ कुछ ऐसे आएगा, ध्यान से देखें, इस ग्राफ पे भी हमें अक्सर न्यूमेरिकल्स मिलते हैं एग्जाम के अंदर। तो ये एक्स जीरो टू, ये एक्स जीरो वन, और ये जो गैप है आप देख सकते हैं, दोनों गैप क्या हो रहा है, डिक्रीज होता जा रहा है, और उसके बाद ये इससे आगे निकल जाएगा। तो ये गैप जो पाँच था, चार तीन दो एक जीरो, और उसके बाद ये जो पॉइंट है बेटा जहाँ दोनों लाइनें आपस में क्रॉस कर रही हैं, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम मीटिंग टाइम, जिस टाइम में वो मिले हैं। और इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम मीटिंग पोजीशन। तो अक्सर ऐसे ग्राफ हमें गिवन होते हैं और उसमें आपसे यही पूछता है कि बेटा किस टाइम में दो ट्रेन आपस में मिलेंगी, इस टाइम में उनकी पोजीशन क्या होगी ये बता देंगे हम। और उसके बाद ये सेपरेशन लगातार इंक्रीज होता चला जाएगा। तो सेपरेशन घटा और उसके बाद ए बी से काफी आगे निकल जाएगा। तो ये मीटिंग टाइम कहलाता है, ये मीटिंग पोजीशन कहलाती है। तो ये हमारे पास आ गया तीन पॉसिबिलिटी, we one we to बराबर हो सकती हैं, वी टू वी वन से ज्यादा हो सकती है, या वी टू वी वन से कम हो सकती है। अब जरा सोचें आप कि वेक्टर अलजेब्रा जो हमने स्टडी किया था बेटा, वहाँ पर हमने जो वेलोसिटी कैलकुलेट की थी, velocity of A with respect to B, I think आपको याद होगा, जिसमें हमने एक माना था वी ए और एक हमने माना था दैट इज वी बी, कुछ इस तरह से। और दोनों के बीच का जो एंगल है बेटा वो हमने क्या लिया था, थीटा एंगल, वो हमने एंगल थीटा माना था। फिर हमने बात की थी कि वेलोसिटी ए की निकालने बी के रेस्पेक्ट में, तो बी को रेस्ट में लाएँगे, और बी को रेस्ट में लाने के लिए हमने क्या किया था, इस बी के ऊपर इसको रखा था, किसको, ये वीबी है, तो इसको मैंने क्या नाम दिया, माइनस वीबी करा। इससे होगा क्या, ये रेस्ट में आ जाएगा। अब ये वेलोसिटी हमने एज्यूम की थी, इसी वेलोसिटी को बेटा ए पे सुपर इंपोज भी किया था हमने, मतलब ये वी ए है और इसको हमने इस पे भी रखा, मतलब इस माइनस वीबी को वीबी पे सुपर इंपोज करेंगे और इसी को वी ए पे रखेंगे, माइनस वीबी है। अब और ये क्या था बेटा, ये वीबी था। अब आप खुद बताएँ, ये यदि थीटा है तो ये कितना होगा, ये होगा 180 माइनस थीटा। और उसके बाद हमने इस वी ए और इस माइनस वी बी का निकाला था रिजल्टेंट, दिस वन, और बच्चों इसी को ही हमने नाम दिया था वी ए बी का। और कितना आया था पैरेललोग्राम से, वो आया था वी ए का स्क्वायर प्लस वी बी का square plus two V A V B cos 180 minus theta. और जब कोस 180 माइनस थीटा लिखते हैं बेटा, तो सेकंड क्वाड्रेंट में बच्चों कोस की वैल्यू नेगेटिव होती है। इसका मालिक कौन है, साइन है। क्यों है, इसके बारे में भी हमने बड़े अच्छे से बात की थी वेक्टर अलजेब्रा में क्वाड्रेंट सिस्टम के अंदर, कि सेकंड जो क्वाड्रेंट है बेटा, उस सेकंड क्वाड्रेंट में कोस की वैल्यू नेगेटिव होती है। और ऐसा कहने के लिए हमने रीजन क्या लिया था बेटा, This is positive x axis, this is negative x axis, this is positive axis, this is negative axis. अब जो हमने ट्राइंगल ली है सेकंड क्वाड्रेंट में, इसमें ये साइड होगी माइनस एक्स, ये साइड क्या होगी प्लस वाई, ये साइड क्या होगी माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, मतलब ये साइड आ जाएगी एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर का अंडर रूट। और मैं अब आपसे कहता हूं इस ट्राइंगल से बताएं साइन थीटा कितना होगा, P by H positive, cos theta क्या होगा B by H negative, tan theta क्या होगा P by B negative, cosecant क्या होगा H by P positive, secant क्या होगा H by B negative, cot क्या होगा बी बाय पी नेगेटिव। तो यहां से साफ पता लग रहा है बेटा कि यदि हम इस ट्रायंगल से बच्चों साइन और कोसिकेंट के अलावा किसी और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो वो नेगेटिव आएगी। और इसीलिए बच्चों हमने कहा है कि जो सेकंड क्वाड्रेंट है ये साइन का घर है as well as cosecant theta. तो इन दो को छोड़कर बाकी सभी की वैल्यू यहां नेगेटिव होती है इस रीजन से। सेम इसी तरह से यहां, यहां, यहां अलग अलग क्वाड्रेंट में ट्रायंगल बना के जब हम सोल्व करते हैं तो यहां पर सभी की वैल्यू पॉजिटिव आती है। यहां साइन कोसिकेंट की पॉजिटिव आएगी। इसी तरह से ट्रायंगल यहां बनाए हम, एंगल थीटा ले लें हम, माइनस एक्स माइनस वाई, ये x square plus y square का अंडर रूट सोल्व करते हैं तो यहां पर टेन और कोट को छोड़कर बाकी सारे नेगेटिव आएंगे। और इसी तरह से यदि ट्रायंगल यहां लेकर हम सोल्व करते हैं बेटा तो कोस और सीकेंट को छोड़कर बाकी सारे नेगेटिव आएंगे बच्चों। और इसलिए हम बोलते हैं कि ये सारे सभी का घर है, ये साइन कोसिकेंट का घर है, ये टेन और कोट का घर है, और ये कोस एंड सीकेंट का घर है। तो सेकंड क्वाड्रेंट में कोस की value negative and cos 180 minus theta is minus cos theta. तो ये आपको ध्यान होगा, हमने स्टडी किया था वेक्टर अलजेब्रा में। अब यहां पर जो हम बात करेंगे वो केवल दो ही केस है, क्योंकि हम यहां वन डी की बात कर रहे हैं। वन डी का मतलब या तो ऑब्जेक्ट ऐसे जाएंगे या ऑब्जेक्ट ऐसे जाएंगे, स्ट्रेट लाइन मोशन मतलब या तो ऑब्जेक्ट ऐसे जाएंगे पैरेलल और या ऑब्जेक्ट ऐसे जाएंगे स्ट्रेट लाइन का मतलब एंटी पैरेलल। तो यहां पर जो पॉसिबिलिटी है बेटा केवल दो पॉसिबिलिटी है, क्या? या तो two objects moving in same direction या two objects are moving in opposite direction. अब यदि बच्चों सेम डायरेक्शन में जाते हैं तो थीटा क्या होगा, जीरो। जरा पुट करो इसमें, जैसे थीटा को जीरो यहां रखूं कोस जीरो वन क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा बच्चों वी ए का स्क्वायर प्लस वी बी का square minus two V A V B का अंडर रूट, मतलब V A minus V B का होल स्क्वायर और उसका अंडर रूट, और स्क्वायर रूट से कट के बच्चों क्या बन गया, ये बन जाएगा बेटा V A B equal to V A minus V B.
Point to be noted here, जब भी कभी बच्चों दो ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहे हैं तो RELATIVE VELOCITY कैसे आएगी बेटा? एक की वेलोसिटी में से दूसरे की वेलोसिटी को माइनस करके आएगी। कब? सेम डायरेक्शन, ध्यान रहे, मैं फिर रिपीट करता हूं, सेम डायरेक्शन में सब्ट्रैक्ट इस तरह से करेंगे। And when two objects are moving in opposite direction, एक इधर जा रहा है और एक इधर जा रहा है, इसमें क्या था? इसमें सेम डायरेक्शन, ये भी इधर और ये भी इधर। तो इस केस में क्या होगा बच्चों? इस केस में थीटा होगा 180 डिग्री, और जैसे ही यहां 180 रखते हैं, कोस 180, कोस 90 प्लस 90, कोस 90 पे क्वाड्रेंट चेंज माइनस साइन 90, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में कोस नेगेटिव होता है और वो माइनस माइनस प्लस, तो बच्चों इस बार बनेगा V A plus V B का होल स्क्वायर का अंडर रूट, वो कट जाएगा रूट उससे, तो वी ए बी आ जाएगा V A plus V B. तो ये दो बातें आपको याद रखनी है विशेष तौर पर जब हम वन डी को डील करते हैं, वन डायमेंशन मोशन में जब भी आपसे कहा जाए कि RELATIVE VELOCITY क्या होगी यदि ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहे हैं V A minus V B, और यदि ऑब्जेक्ट अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहे हैं तो V A plus V B. एक जरा क्वेश्चन लेते हैं छोटा सा, हम बुक में आपके गिवन होगा आई थिंक, सिंपल सा क्वेश्चन है। आपसे कह रहा है बेटा कि दो ट्रेन है हमारे पास और एक ट्रैक पे खड़ी है, पैरेलल ट्रैक है, एक की लेंथ 120 मीटर, दूसरे की लेंथ 80 मीटर, दोनों ने एक साथ चलना स्टार्ट किया। एक चल रही है 42 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से, दूसरी चल रही है 30 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से, और यूनिफॉर्मली चल रही हैं। सोच के देखें क्या होगा। ऑब्वियस है जो तेज चल रही है वो इसको एक टाइम के बाद कंप्लीटली ओवरटेक करके आगे निकल जाएगी। तो यही आपसे इस क्वेश्चन में पूछा है कि कितने टाइम में फास्ट वाली स्लो वाली को कंप्लीटली ओवरटेक कर जाएगी, और यदि यूनिफॉर्मली चल रही है, मतलब ये 42 से चलती रहे और ये 30 से चल रही है, जबकि इस क्वेश्चन में स्टेटमेंट सेम है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस क्या है, ये जा रही है इधर 42 से और ये जा रही है इधर 30 से। इस केस में क्या होगा, अपोजिट ट्रेवल कर रही हैं। तो आपसे पूछा कितने टाइम में ये एक दूसरे को कंप्लीटली क्रॉस कर जाएंगी, ये इसका मतलब है। अब आप जरा ये सोचें बच्चों कि ओवरटेक करने का मतलब क्या होता है। सपोज ये है इस तरह से, ओवरटेक करने का मतलब क्या होता है, ओवरटेक का मतलब ये होता है इस तरह से, मतलब ये जो ट्रेन है आगे वाली, इसका जो टेल है, पीछे वाला जो डब्बा, लास्ट डब्बा जो हो गया, ये टेल हो गया, ये दूसरी के हेड से यदि मिल जाए तो इसको बोलते हैं कंप्लीटली ओवरटेक कर जाना। और अब सेकंड केस में दोनों अपोजिट जा रही हैं, कंप्लीटली क्रॉस कर जाना। कंप्लीटली क्रॉस का मतलब क्या होगा, जब दोनों की टेल से टेल मैच कर जाए, इसको बोलते हैं कंप्लीटली क्रॉस कर जाना। तो बच्चों जब कंप्लीटली क्रॉस करेंगी तो ये डायग्राम होगा। अब मैं आपसे कहूं यहां से यहां तक का डिस्प्लेसमेंट बताएं तो आंसर है दोनों की लेंथ को एडअप कर देंगे हम, 200 मीटर आ जाएगा। और ओवरटेक करने का मतलब क्या होगा, इस तरह से दोनों चल रही हैं, अब बताएं अभी भी डिस्प्लेसमेंट कितना है, 200 मीटर। तो दोनों केस में जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो 200 होगा, लेकिन पहले केस में दोनों पैरेलल चल रही हैं, RELATIVE VELOCITY क्या होगी, V A minus V B, that is एक बयालीस इकतीस बारह, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। तो V A B equal to delta R magnitude, that is displacement upon time. हमें टाइम निकालना है। तो वी ए बी है बेटा ट्वेल्व, ट्वेल्व क्यों आया, सब्ट्रैक्ट हो गई, क्यों, थीटा जीरो है। और twelve kilometre per hour, kilometre thousand metre, one hour छत्तीस सौ सेकेंड, जिसको कट करें हम तो फाइव बाई एटीन आ जाएगा और इसको सोल्व करके टाइम निकालेंगे आप तो साठ सेकेंड में ये इसको कंप्लीटली ओवरटेक कर जाएगी। और यदि बात करते हैं इसकी हम, अगेन वी ए बी, इस बार दोनों अपोजिट हैं, एड अप कर दो, जोड़ेंगे तो ये 72 किलोमीटर पर आवर आ जाएगा, फाइव बाई एटीन लिख के मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे, डेल्टा आर अगेन 200 है, टी, इस बार टी सोल्व करेंगे बच्चों वो हमारा आ जाएगा 10 सेकेंड्स। तो 10 सेकेंड में कंप्लीटली क्रॉस कर जाएंगी और 60 सेकेंड में कंप्लीटली उसको ओवरटेक कर जाएगी। तो इस तरह से क्वेश्चंस हमें मिलेंगे RELATIVE VELOCITY पे बेस्ड, तो वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में जो है वो बताएंगे यहाँ से। Thank you.